हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, welcome to my official YouTube channel. आप सबको पता है ऑनलाइन लिंक एक्टिवेट हो चुका है। फॉर्म मोस्टली सभी लोग भर ही रहे हैं। बहुत से बच्चों को एरर आ रहा है, किसी का एलएमवी का लाइसेंस नंबर नहीं फिल हो पा रहा है, किसी के साथ में कोई एरर एरर ज़ीरो ज़ीरो वन या I think zero zero two ऐसा करके एरर आ रहा है। वो बेसिकली यूआरएल का एरर होता है, वो सिर्फ एक पर्सन के साथ नहीं, वो सभी के साथ आ रहा है। और किसी किसी के साथ आ, कुछ और भी प्रॉब्लम आ रहा है कि अपीयरिंग वाले में पता नहीं क्या क्या इशू आ रहा है। एयरपोर्ट ऑपरेशन में अगर हम ड्राइविंग लाइसेंस नंबर नहीं डालते हैं तो फिर वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, सीधा सीधा लिख के आ जा रहा है you are not eligible for this post. तो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं एयरपोर्ट ऑपरेशंस के लिए। देखिए एटीसी के लिए ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने अप्लाई लगभग भर ही लिया होगा फॉर्म, उसमें मुझे लगता है शायद इतनी डिफिकल्टी नहीं आई है। मेन प्रॉब्लम आ रही है आपको एयरपोर्ट ऑपरेशंस के एग्जाम में। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मैं कोशिश करूंगा आपकी जितनी क्वेरीज हैं सब यहाँ पर सॉल्व करूं। एयरपोर्ट ऑपरेशंस का फॉर्म कैसे भरा जाएगा मैं आपको पूरा एक एक डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, करियर्स पे जाना है, रिक्रूटमेंट डैशबोर्ड पर, एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर। यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है registration link, just click on that. अब ये देखिए एक आपका पेज ओपन हुआ। यहाँ पर आप स्क्रॉल करके नीचे आइए, टर्म्स एंड कंडीशंस को इस पर टिक करिए और स्टार्ट पर क्लिक करिए। एक आपका इस तरह से पेज ओपन होगा, एक पॉपअप विंडो आएगा, उसको आपको क्लोज करना होगा। ये पॉपअप विंडो है, इसको क्लोज कर दीजिए। ये आपका फॉर्म ओपन हो गया। Personal details, please select post, आपको अप्लाई करना है एयरपोर्ट ऑपरेशंस। अब देखिए क्या आ रहा है यहाँ पर, ये भी पूछ रहे हैं कि एटीसी का भर दिया, अब एयरपोर्ट ऑपरेशन का कैसे भरेंगे। यहाँ पर तो एक ही आ रहा है, एक बार में एक ही फॉर्म भर सकते हैं। पहले आप एयरपोर्ट ऑपरेशंस भर लीजिए, जब ये पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद एटीसी को वापस से स्टार्टिंग से आपको पूरा शुरुआत से आपको फिल करना पड़ेगा। मतलब कि एक सेपरेट फॉर्म है, एक ये अलग सेपरेट रजिस्ट्रेशन होगा और एटीसी के लिए अलग सेपरेट रजिस्ट्रेशन होगा। मल्टीपल फॉर्म्स अगर आप भरते हैं तो उसमें क्या होता है, रिजेक्ट होने के चांसेस रहते हैं, लेकिन क्या होता है बहुत कम चांसेस रहते हैं। जैसे मान लीजिए आपसे कुछ मिस्टेक हो गया, अब आपने कहा मुझे दोबारा फिल करना है, तो आप उसको दोबारा फिल करते हैं। तो क्या होता है, एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ये वो वाले फॉर्म्स एक्सेप्ट करता है जो लेटेस्ट फिल किया गया है। मतलब मान लीजिए अभी आपने एक फिल किया, इसके बाद आपसे गलती हो गई, आपने कहा अब हम कल दोबारा भरेंगे, तो जो आप कल भरेंगे दोबारा फिल करेंगे तो वो वाला आपका फॉर्म एक्सेप्ट किया जाएगा, पुराना वाला नहीं किया जाएगा। ठीक है, मल्टीपल फॉर्म आप भर सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए कि मिस्टेक मत करिए, केयरफुली फॉर्म भरिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए यहाँ पर आ जाते हैं, कैंडिडेट्स का नाम यहाँ पर आपको फिल करना होगा। कैंडिडेट्स का नाम फिल करिए, मोबाइल नंबर फिल करिए, कंफर्म मोबाइल नंबर पर यहाँ भी मोबाइल नंबर डालिए, ईमेल आईडी डालिए, कंफर्म ईमेल आईडी पर ईमेल आईडी डालिए। उसके बाद ये एक कैप्चा दिया गया है, यहाँ पर आपको जो शो हो रहा है कैरेक्टर्स, ये कैरेक्टर्स लिख के आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। अभी आप देखिए मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और नेम वगैरह सब फिल कर दिया है। अब मुझे क्लिक करना होगा सबमिट पर। सबमिट पर क्लिक करते हैं।
यहाँ पर लिख के आ रहा है the information once submitted can not be modified, इसलिए एक बार फिर से आप चेक कर लीजिएगा, बहुत ही केयरफुली भरिएगा कि सब करेक्ट है कि नहीं है। करेक्ट है तो आप ओके पर क्लिक कर दीजिए। ओके पर क्लिक करने के बाद देखिए ये आपका एप्लीकेशन डिटेल्स ये आया, नाम आ रहा है, पोस्ट कोड आ रहा है, ईमेल आईडी आ रही है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स आ रहा है। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, you have been signed up successfully, kindly complete your application form by using the credentials shared on your email ID and contact number. आपकी ईमेल आईडी पर और कॉन्टैक्ट नंबर पर इन्होंने आपको लॉगिन क्रेडेंशियल्स भेज दिए होंगे। अब आपको क्या करना होगा, अपना ईमेल आईडी चेक करना होगा। तो मैं अपना ईमेल आईडी चेक करता हूँ, लॉगिन क्रेडेंशियल्स देखता हूँ क्या आया है। जो हमारा यूज़र आईडी होगा वो आया होगा और साथ में पासवर्ड आया होगा। उसके बाद हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए आपकी ईमेल पर और आपके मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस आया होगा या ईमेल पर आपको एक ईमेल मिला होगा। अब हो सकता है कि उस तुरंत ईमेल नहीं आए, हो सकता है टाइम लग सकता है, हो सकता है आपके पास मैसेज आ जाए, ईमेल नहीं आए, हो सकता है ईमेल आ जाए लेकिन मैसेज नहीं आए। तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है, वो भी आएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, वो भी आएगा। हो सकता है कि पाँच दस मिनट बाद, पंद्रह मिनट बाद, हाफ एन आवर के बाद आएगा, पर आएगा ज़रूर। तो उसके लिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि सर मेरे पास आया ही नहीं, सर फॉर्म भर रहा है, सर ईमेल नहीं आ रहा, मैसेज नहीं आ रहा। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, वो भी आएगा। तो अभी देखिए हमारे पास मैसेज आया है, ईमेल नहीं आया है, मैसेज आया है, मैसेज में हमारे पास यूज़र आईडी आ गया है और पासवर्ड आ गया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको वापस से जाना है रिक्रूटमेंट डैशबोर्ड पर, रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक करना होगा। ये पेज ओपन होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है already registered candidates click here to log in. हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, please accept the terms, okay, इसको आपको टिक करना होगा। इसके बाद आपको क्लिक करना हो क्लिक करना होगा आपको ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स पर। अब यहाँ पर देखिए यूज़र आईडी पूछ रहा है, पासवर्ड पूछ रहा है, तो हम अपनी यूज़र आईडी डाल देते हैं और पासवर्ड डाल देते हैं और उसके बाद हमको क्लिक करना होगा लॉगिन पर। अब देखिए यहाँ पर मैंने यूज़र आईडी डाल दिया है, पासवर्ड डाल दिया है। आपको ये लिखने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना होगा, ये आपका पेज ओपन होगा। इसके बाद ऊपर देखिए यहाँ लिखा हुआ है click here to fill application form, आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे, अभी एक फिर से पॉपअप विंडो आएगा, उसको आप क्लोज़ कर दीजिए। ये देखिए पॉपअप विंडो आ रहा है, इसको आप क्लोज़ कर दीजिए। अब यहाँ पर आइए, यहाँ पर आपका बेसिक डिटेल्स है। देखिए एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर है, पोस्ट अप्लाइड है, पोस्ट कोड है। अब यहाँ पर आपको सेंटर सेलेक्ट करने हैं, जो भी आपके लिए सूटेबल हो आप वही सेलेक्ट करिएगा। सेलेक्ट सेंटर चॉइस वन, मैं कुछ भी भर रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग फिल करिएगा, ठीक है। कैटेगरी आपसे पूछी गई, क्या कैटेगरी है, यू आर है, ई डब्ल्यू एस में है तो आप ई डब्ल्यू एस जो भी आपकी कैटेगरी है वो सेलेक्ट करिए। यू आर है तो हम यू आर सेलेक्ट कर देते हैं। सेलेक्ट जेंडर, जो भी आपका जेंडर है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिए। डेट ऑफ बर्थ, अब यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूछी गई है कि age as on as on तीस नवंबर 2020, सत्ताईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जैसे ही आप यहाँ डेट डालेंगे यहाँ पर आपको काउंट करके दिखा देगा। तो चलिए हम कुछ भी डेट ले लेते हैं यहाँ पर, सॉरी ये कैलेंडर ओपन होगा, आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से ईयर चेंज कर लेंगे हम, ईयर हम ले लेते हैं 97 और फेब, और यहाँ से कोई भी डेट हम ले लेते हैं। देखिए आया 23 years 9 months 11 days. आप अपने अकॉर्डिंग अपनी फिल करिएगा, ऐसा नहीं कि मैंने दिखा दिया तो आप भी यही डाल रहे हैं, क्योंकि कुछ कुछ हो सकते हैं वो लोग ये भी कर सकते हैं। आर यू फिजिकली हैंडीकैप्ड, अगर है तो yes, otherwise no. Are you an ex serviceman, if अगर ये आपके लिए होता है तो येस करिए, otherwise no. Are you an A are you A A I internal candidate जो है उनके लिए येस करना है, otherwise no. Have you completed 1 year apprentice, आपने किया है अप्रेंटिस तो आप येस करिए। येस करेंगे तो आपका कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगा, नहीं है तो नो करिए। Were you originally domiciled in the state of Jammu and Kashmir, अगर ये आपका क्राइटेरिया है, ऐसा फुलफिल होता है तो आपको यहाँ पर येस करना है, अदरवाइज नो करना है। आर यू गवर्नमेंट एम्प्लॉय, कोई जॉब करते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो येस करिए, अदरवाइज नो करिए। नो करने के बाद click on save and next, data saved successfully, okay कर दीजिए। अब देखिए ये आपका आया पर्सनल डिटेल्स, नेम डालना है, यहाँ पर फादर्स नेम डालना है, मदर्स नेम, नेशनैलिटी, उसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस, आधार नंबर, ये सारी चीज़ें डालनी है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स में नंबर डालना है, ईमेल आईडी है, प्रेजेंट एड्रेस, यहाँ पर एड्रेस डालना है। इसके बाद पूछा है is permanent address same as present address, अगर एक ही जगह आप रह रहे हैं तो आप इसको यस कर दीजिए, तो यहाँ से नीचे वाला ऑप्शन हाइड हो जाएगा, और अगर नहीं है तो आप इसको नो करिए, दूसरा एड्रेस भी आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो मैं ये फिल कर लेता हूँ, इसके बाद क्लिक करना होगा आपको सेव एंड नेक्स्ट पर। अभी देखिए पर्सनल डिटेल्स फिल करने के बाद हमने सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक किया, उसके बाद ऊपर लिख के आया डेटा सेव्ड सक्सेसफुली, ओके करिए। अब ये आपका आया यहाँ पर एजुकेशनल डिटेल्स। अब यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें फिल करनी है। मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ की डिटेल्स फिल करनी है, इंटरमीडिएट ट्वेल्थ की डिटेल्स फिल करनी है, ग्रेजुएट डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए, ग्रेजुएट में आपको क्या सेलेक्ट करना है, बी बी टेक है, हाँ पहले ये समझिए अपीयरिंग है कि पास्ड है, ये बहुत से बच्चे बार बार क्वेश्चन कर रहे हैं, जबकि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। अपीयरिंग है मतलब कि जो 2021 में पास आउट होंगे ये उनके लिए है। अब वो फ़ोन करके कह रहे हैं कि नहीं वहाँ पर 2021 नहीं आ रहा। अरे भाई मेरे अपीयरिंग आ रहा है। अपीयरिंग 2020 का मतलब क्या है कि आप 2020 में एडमिशन ले रहे हैं, 2021 में पास आउट होंगे। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा अपीयरिंग। अब यहाँ पर क्या लिखा है, the candidates appearing oblique appeared in final semester exam will be eligible only if their score is greater than 60% marks in final degree as per advertisement. ठीक है, इनके सबके लिए बोला गया है। अब यहाँ पर देखिए आपको डिग्री नेम आपको सेलेक्ट करना होगा, बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग। अभी दूसरा ऑप्शन भी हम बताते हैं, पहले अपीयरिंग वाले देख लीजिए फिर पास्ट वाला भी बताते हैं। Bachelors degree in engineering, specialisation क्या है, सी एस है, पूरा लिख दीजिए, नहीं तो आप तो कहो आप ये भी लिख दो कंप्यूटर साइंस। ठीक है, इंस्टीट्यूट नेम जो भी आपका इंस्टीट्यूट नेम है, अब कुछ भी जो कुछ भी है वो लिख दीजिए आप।
सेलेक्ट ईयर ऑफ पासिंग, अब ईयर ऑफ पासिंग कहेंगे, ईयर ऑफ पासिंग 2021 तो आ ही नहीं रहा, अब हम कैसे फिल करें? अरे भाई मेरे वहाँ अपीयरिंग किया है ना, तो अपीयरिंग हो गया। 2020 में आप एडमिशन ले रहे हैं, 2021 में पास आउट होंगे, बस सिंपल। परसेंटेज ऑफ मार्क्स, अब यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या फिल करेंगे। तो जो अपीयरिंग वाले हैं उनका जो अभी तक जिस सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया, मान लीजिए 6 का आ गया तो 6 का मार्क्स आपको यहाँ फिल करने हैं। सेवन का सेमेस्टर, सेवन सेमेस्टर का अगर आपका रिजल्ट आ गया तो आपको सेवन सेमेस्टर के मार्क्स यहाँ पर फिल करने हैं। तो जो भी है यहाँ पर आप फिल कर दीजिए। ये हो गई आपकी प्रॉब्लम सॉल्व। अपीयरिंग वालों को क्या करना है, अपीयरिंग और यहाँ 2020, और जहाँ तक रिजल्ट आया है 6 सेमेस्टर तो उसके मार्क्स डालिए, 7 सेमेस्टर तो उसके मार्क्स डालिए। चलिए अब इसको छोड़ देते हैं, अब दूसरा ऑप्शन देखते हैं। दूसरा ऑप्शन आ रहा है ग्रेजुएट इन साइंस, यहाँ पर सेलेक्ट करिए। क्या किया है, बीएससी किया है, किस में किया है, पीसीएम है, तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट्स लिख दीजिए, physics, chemistry, maths. Institute name जो भी आपका इंस्टीट्यूट है वो आप यहाँ फिल कर दीजिए। ये ग्रेजुएट इन साइंस हो गया, ठीक है। अब वापस आते हैं, दूसरा ऑप्शन देखते हैं पास्ट वाला। पास्ट पर गए, graduate in science, physics, chemistry, maths, year of passing 2020 हो गया। और अगर बी बी टेक है तो आपको बी बी टेक करना होगा। अब देखिए जैसे ही आप बी बी टेक यहाँ पर करेंगे, इसके बाद ये देखिए यहाँ पर आ रहा है पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री। अगर ग्रेजुएट इन साइंस करते हैं तो आप वो भी फिल कर सकते हैं, बैचलर्स डिग्री है तो आप ये भी फिल कर सकते हैं। अभी इसको देखिएगा होगा क्या, पूरा प्रोसेस देखिए। एम बी एम सेलेक्ट करते हैं, मान लीजिए स्पेशलाइजेशन है फाइनेंस, जो भी आपका है आप वो फिल करिए। ईयर ऑफ पासिंग, अब देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पर क्या करना है, Year of passing in PG degree diploma can not be same और बिफोर, ओके ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो 2020 में पास आउट होंगे, अभी उन्होंने एमबीए तो किया ही नहीं होगा क्योंकि 2020 में पास आउट है, एमबीए 2 साल का है तो इसका मतलब 2022 होगा। तो यहाँ पर उनको फिल करना होगा जब भी उनका पास आउट है, 2017 करना होगा। अब यहाँ पर आप 2020 या 29 जब भी पास आउट हुए आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए इसी साल हुए हैं तो आपने बीई बी टेक या अपना ग्रेजुएशन एटलीस्ट 2 साल पहले किया होगा तो यहाँ पर आप 2018 कर दीजिए। ये सारी चीज़ें हो गई, परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो कुछ भी है आपका यहाँ पर फिल कर दीजिए। अब ये हो गया। अब यहाँ पर आते हैं, do you have a valid L M V licence. अब ये बहुत प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पर अगर आप जैसे ही नो करेंगे तो देखिए क्या लिख के आ रहा है, you are not eligible for this post. तो अगर आपके पास डी एल का नंबर नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसको ओके करिए। यहाँ पर है डी एल का नंबर। अब देखिए यहाँ पर आ क्या रहा, प्रॉब्लम क्या आ रही है, यहाँ पर आ रहा है enter valid E M V licence number. तो आपका जो लाइसेंस का जो नंबर होता है, जैसे मान लीजिए उसमें आपका स्टेट लिखा हुआ है, जैसे यू पी सेवेंटी एट या जी जे ज़ीरो वन, कहीं का भी जो कुछ भी है, तो आपका जो लाइसेंस का जो नंबर होता है ना, आप बस वो पूरा नंबर लिख दीजिए। आप यहाँ पर, क्योंकि अभी ऐसे ही आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपका स्टेट देखिए, आप अल्फ़ाबेट्स अगर यहाँ पर लिखेंगे तो ये लेगा ही नहीं आपके अल्फ़ाबेट्स, बिकॉज यहाँ पर सिर्फ साफ साफ लिखा है कि आपको सिर्फ लाइसेंस के नंबर्स डालने हैं, तो आपको स्टेट डालने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पर लाइसेंस का नंबर डालना है। और देखिए इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अगर ये अपडेट होगा तो आप उनसे कांटेक्ट करेंगे, उनसे बोलेंगे कि यहाँ पे ऐसी ऐसी प्रॉब्लम थी, हमारा जो लाइसेंस का नंबर, हमने वो लाइसेंस का नंबर डाला है। देखिए ये क्या होता है, इस इन छोटी छोटी चीज़ों से आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। वो जब चेक करेंगे आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपका चेक करेंगे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम पे, वो चेक करेंगे लाइसेंस नंबर। तो जो आपके लाइसेंस पे नंबर लिखा होगा वो नंबर आपने यहाँ डाला है कि कुछ और तो नहीं डाल दिया, बस वो ये चेक करेंगे। अल्फ़ाबेट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, यूपी है, एमपी है, महाराष्ट्र एमएच है या जय कहीं का भी है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ चेक किया जाएगा आपका लाइसेंस नंबर। तो यहाँ पर आपको सिर्फ लाइसेंस नंबर डालना, जो आपके नंबर्स हैं, अल्फ़ाबेट मत लिखिए, वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है। यहाँ पर नंबर्स डालिए जो कुछ भी है। मान लीजिए मैं डाल देता हूँ, सपोज़ ये मेरा लाइसेंस नंबर है, मैंने डाल दिया, बस सिंपल। अब ये मेरा जो डीएल का जो नंबर होगा उसमें क्या लिखा होगा, उसमें ऐसे ही तो लिखा होगा यूपी सेवेंटी एट और जे के या सपोज़ कुछ भी है, J K one two three four five six. तो पूरा जो आपका नंबर होगा आपको पूरा नंबर लिखना होगा। स्टार्टिंग का आप वो छोड़ सकते हैं, जहाँ तक अल्फ़ाबेट्स है उसको आप छोड़ दीजिए। उसके बाद देखिए ये डीएल का वो जो आपका नंबर होता है ना, वो एटलीस्ट मेरे हिसाब से शायद दस या ग्यारह नंबर का होता है, तो वो पूरा पूरा आपको नंबर डालना होगा। जो चिप वाले कार्ड वाले डीएल आते हैं ना, वही वाला आपको नंबर डालना होगा। ऊपर देखिएगा आप नंबर लिखे होंगे, वो नंबर पूरा आप यहाँ लिख दीजिए, बस काम खत्म। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको वो नंबर लिखना है। अब और देख लेते हैं यहाँ पर और कोई समस्या किसी को आ रही है। ये सारी चीज़ें फिल हो गई हैं। बीटेक किया हुआ है, बीटेक के साथ एमबीए किया है। आपको अगर फिल करना है तो फिल कर सकते हैं एमबीए वाली, ये अगर नहीं करना है, नहीं दिखाना चाहते हैं तो मत दिखाइए। और मान लीजिए यहाँ पर बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग किया है। अभी यहाँ पे और किसी किसी को प्रॉब्लम आ रहा था कि जब bachelors degree in engineering BTech किया तो फिर एमबीए शायद फिल नहीं हो पा रहा। अभी इसको भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। इसको क्या करना होगा आपको, bachelors degree in engineering BTech के बाद एमबीए किया है तो आप यहाँ पर बीटेक की डिग्री डालिए और साथ में एमबीए डालिए। अब मान लीजिए आपने बीएससी किया है, ग्रेजुएट इन साइंस डालिए, बीएससी के साथ आपने एमबीए किया है तो बीएससी के साथ आप यहाँ पर एमबीए वाला ऑप्शन फिल कर सकते हैं। और एयरपोर्ट ऑपरेशन में एक चीज़ और है, अगर आपने बैचलर्स डिग्री लिया हुआ है, किया हुआ है, बीई बीटेक किया है, तो उसके साथ आपको एमबीए की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि नोटिफिकेशन में दिया है एमबीए उनके लिए मांगा गया है जिनका ग्रेजुएट इन साइंस है। तो अगर आप सिर्फ बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग करने के बाद आप इसको छोड़ देते हैं तो यहाँ पर एक और इशू आता है कि जब आप इसको ब्लैंक छोड़ेंगे, इसको हम छोड़ देते हैं ब्लैंक, तो ये आपसे कहेगा कि ये भी फिल करिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिटेल्स, इसको आप छोड़ देते हैं, ये सब चीज़ें ब्लैंक कर दीजिए। अभी मैं इसको आपको दिखा देता हूँ। अब देखिए आप यहाँ पर मैंने सारी डिटेल्स भर दी हैं, ठीक है। Bachelors degree in engineering select किया हुआ, बीटेक सेलेक्ट किया हुआ, बाकी सारी डिग्री सब कुछ मैंने फिल कर दिया है। अब पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिटेल्स जो है इसको मैंने ब्लैंक छोड़ा है। सपोज आपने बीटेक किया है, मैंने इसको ब्लैंक छोड़ दिया। किसी किसी के साथ प्रॉब्लम आ रहा था कि यहाँ पर ब्लैंक छोड़ते हैं तो शायद एरर आ जाता है। अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे सेव एंड नेक्स्ट, लेकिन यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया। आप देख सकते हैं सक्सेसफुली हो गया। तो अगर आपने बी बीटेक किया है तो आपको कुछ नहीं करना, आपको एमबीए की वहाँ पर मेंशन ही नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं मेंशन करना तो करिए, अच्छी बात है। अगर आप नहीं करेंगे तो भी कोई एरर नहीं आएगा। डेटा सेव्ड सक्सेसफुली, ओके पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लिखा हुआ है not more than three months old, ये अपलोड करना है और आपको अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। ये अपलोड करने के बाद डिक्लेरेशन आपको पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद ये जो यहाँ पर आपको कैरेक्टर्स दिए गए हैं ये आपको यहाँ पर लिखने होंगे। उसके बाद I agree पर क्लिक करिए और सिंपल सबमिट कर दीजिए। सिंपल सा तो फॉर्म है, उसके बाद भी आपको इतने इश्यूज आ रहे हैं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि क्या प्रॉब्लम आ रही है।
या आप फोटोज़ वगैरह सब अपलोड करिए। मैं आपको इसके आगे भी आपको फर्दर प्रोसेस दिखा देता हूँ। मैं अपलोड कर देता हूँ। अपलोड करने के बाद मैं यहाँ पर डिक्लेरेशन पर I agree पर टिक करने के बाद सबमिट पर क्लिक करता हूँ। आप देख लीजिए उसके बाद क्या होता है। अब देखिए मैंने यहाँ पर फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड कर दिया। अपलोड करने के बाद मैंने यहाँ पर जो कैरेक्टर्स लिखे हुए थे ये डाल दिया, I agree पर क्लिक किया, इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दिया। Do you want to submit, एक बार फिर से बोल रहा हूँ, बहुत केयरफुली भरिएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा एक एक चीज़। प्रीव्यू में जाएंगे तो प्रीव्यू में आपको सब कुछ दिखा देगा, आप वहाँ पर चेक कर लीजिएगा। और अगर आपको लगता है सब सही है तो आप यहाँ पर ओके पर क्लिक करिए। ओके पर क्लिक करने के बाद देखिए क्या आ गया, ये सीधे आपका पहुँच गया पेमेंट गेटवे पर। बस यहाँ से पेमेंट करिए और आपका फॉर्म भर गया। एकदम सिंपल सा फॉर्म है, मुझे समझ ही नहीं आ रहा आपको कहाँ क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। डीएल अगर आपके पास है, ड्राइविंग लाइसेंस है, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं एयरपोर्ट ऑपरेशंस के लिए। बीटेक की डिग्री है तो एमबीए वाली डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री नहीं डालेंगे तो कोई एरर नहीं आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसके बाद अगर आपका बीएससी किया हुआ, बीएससी के साथ तो एमबीए कंपलसरी, क्योंकि आप जैसे ही ग्रेजुएट इन साइंस डालेंगे तब आपको पोस्ट ग्रेजुएशन का जो, जो पूरा कॉलम है वो आपको पूरा फिल करना पड़ेगा। अब इसके बाद फर्दर अगर आपको और भी कोई क्वेरी, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप पूछिए, लेकिन ये छोटी-छोटी चीज़ें मत पूछिए कि ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा। ये सब मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया। इसके बाद भी अगर लगता है जो मैंने, हो सकता है कि कुछ एक्स्ट्रा हो जो मैंने नहीं बताया हो, इस वीडियो में स्किप कर गया हो, तब आप पूछिए कि सर ये नहीं बताया आपने, ये कैसे होगा। ठीक है, तो I hope आपको समझ आ गया होगा। अब आप सब लोग फॉर्म फिल कर लेंगे। So thank you very much and thank you for watching.